और अब हमने ओपन करना है अपना वर्टिकल प्रोजेक्ट, ठीक है, जो कि है फ्री इंस्टाग्राम स्टोरीज, वो है ये। इसको भी हम क्लिक करेंगे और अपना फ्री इंस्टाग्राम स्टोरीज यहाँ पे ये देखिए फॉन्ट्स पड़ी हुई है, हेल्प पड़ी हुई है, अगर आपको कोई हेल्प चाहिए तो यहाँ पे सारी लिखी हुई होती है, उन्होंने दी हुई होती है। खैर यहाँ पे मैं आपको प्रोजेक्ट ओपन करके दिखाता हूँ सीधा जल्दी से। फुटेजेस ये देखें जी, उन्होंने हर एक चीज़ तरतीब से दी हुई है, जो चीज़ें उन्होंने इस्तेमाल की हुई हैं। खैर हम यहाँ पे प्रोजेक्ट को डबल क्लिक करते हैं। प्रोजेक्ट जब खोलेंगे हम तो हमारा वर्टिकल प्रोजेक्ट है जो टिकटॉक के लिए, इंस्टाग्राम के लिए, स्टोरीज़ के लिए, जहाँ पे भी जो कुछ आपने यहाँ पे इस्तेमाल करना है वो सीक्वेंस भी हमारे पास खुल के आ गया। यहाँ पर भी देखें इन्होंने चीज़ें नेस्ट की हुई हैं। यहाँ से अगर इसका आइकन मैं व्यू कर दूं और इसकी जो पहली इन्होंने टेम्पलेट दी हुई है उसको नेस्टेड सीक्वेंस को अगर मैं डबल क्लिक करूं तो ये देखें title one two colour photo one photo two, मतलब आपने फ़ोटो वन अपनी यहाँ पे रखनी है, ठीक है। और फ़र्ज़ करें मैं यहाँ से इसको रिप्लेस कर देता हूँ और अपनी कोई भी तस्वीर ऐड कर लेते हैं हम। ये रही मेरी वो तस्वीर जो कि लैंडस्केप में है, लेकिन इसको शेप मैंने देनी है कौन सी, वर्टिकल की। तो मैं इसको क्या करूँगा, थोड़ा सा जूम कर लूँगा और इसको यहाँ पे एडजस्ट कर दूँगा, ठीक है। और अब हम देखते हैं यहाँ पे ये ये चेक करें फ्राइडे व्लॉग, और इसका टाइटल वन है जो मैं इसको फ्राइडे व्लॉग की जगह कर देता हूँ। अगर आप इसकी फ़ॉन्ट चेंज करना चाहते हैं तो आपको पता है कि आपने इफ़ेक्ट्स कंट्रोल में जाना है, टेक्स्ट पे आना है और यहाँ से आपने ये जो सोर्स टेक्स्ट है यहाँ पे आपने इसकी फ़ॉन्ट चेंज करने से पहले अपना टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेना सारा। फिर आप लोग जाएंगे अपने सोर्स टेक्स्ट पे और वहाँ पे इस जगह पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपनी फ़ॉन्ट जो है वो चेंज कर सकते हैं, ठीक है। मैं फ़र्ज़ करें कोई भी एक सिंपल सी रख लेता हूँ, ये वाली, ये रख के और वापस आते हैं जब हम यहाँ पे अपनी स्टोरी पे khizzar films और ये जो टेक्स्ट टू है इसको मैं क्लिक करता हूँ, सब्सक्राइब, ठीक है। और अगर फ़र्ज़ करें यहाँ से हमारा टेक्स्ट जो है वो फैल गया, ज़्यादा बड़ा हो गया, तो हमने परेशान नहीं होना। क्या करना है, डबल क्लिक करना है, सिलेक्ट करना है सारे टेक्स्ट को और इफ़ेक्ट्स कंट्रोल में जाके ये जो टेक्स्ट है मेरा यहाँ से ऑप्शन आएगा मेरा स्केल का, स्केल इसका मैं थोड़ा छोटा कर दूंगा, ठीक है। सब्सक्राइब, ठीक है। यहाँ से वापस जाएंगे हम अपनी उस स्टोरी वाली पे, khizzar films, तस्वीर मेरी आ गई पीछे और यहाँ से सब्सक्राइब लिखा हुआ आ गया। आपकी मर्ज़ी, आप लोग जो मर्ज़ी चीज़ें ऐड करो। बिजली चली गई है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। तो जनाब बिजली आ चुकी है वापस और हम भी वापस आ चुके हैं। तो जनाब यहाँ पे आपने करना क्या है, ये वही चीज़ है जी, ठीक है। आपने तस्वीर लगानी है, वीडियो लगानी है, वो आपकी मर्ज़ी। सब्सक्राइब लिखें, जो कुछ भी लिखें, khizzar films की जगह आप जो कुछ मर्ज़ी लिखना चाहते हैं आपकी मर्ज़ी, आप जो कुछ मर्ज़ी लिखें, ठीक है। फालतू जो चीज़ें हैं उनको आप बंद कर दिया करें तो वो ज़्यादा बेहतर है, ताकि आपका प्रोजेक्ट है जो हैवी ना हो जाए।
खैर ये दूसरी स्टोरी है, यहाँ पे भी अगर आप डबल क्लिक करें तो आपको पता है फ़ोटो की जगह आप तस्वीर भी ऐड कर सकते हैं, ये मीडिया वाला पार्ट है, ठीक है। टेक्स्ट ऐड करें, टेक्स्ट वन टू थ्री आपको सारों का पता होना चाहिए, ठीक है। इसलिए मैं कहता हूँ आपको जो चीज़ें आप लोग देखते हैं ना, डबल क्लिक करते हैं, उसमें पढ़ लिया करें कि नेक्स्ट में क्या क्या चीज़ें पड़ी हैं। ये फोटो है, ये कलर है, ये ग्राफिक है, ये ग्राफिक कौन सी ग्राफिक है, ये वाली ग्राफिक्स हैं, ठीक है। टेक्स्ट ये लिखा हुआ है, हर चीज़ आपको लिखी हुई नज़र आ जाएगी। तो आपने पढ़ के उस पर समझ के उसके बाद डबल क्लिक करके उसको रीनेम करके आपने अपने मर्जी के हिसाब से उसको एक्सपोर्ट कर देना। फ़र्ज़ करें इसको आपको एक्सपोर्ट करना है तो आपने इस वीडियो के बिल्कुल शुरू में जाके आई प्रेस करना है ताकि मार्क इन वाली आप इसको कमांड दे दें और इस वीडियो के बिल्कुल एंड पे जाके आपने ओ प्रेस कर देना, ठीक है। ये देखें जी नाइन सेकंड आपको लिखे हुए सामने नज़र आ रहे हैं, मतलब नाइन सेकंड इसकी ड्यूरेशन है। कंट्रोल एस आपने साथ साथ प्रेस कर लेना है। उसके बाद एक्सपोर्ट करने के लिए आपने फाइल में जाना है, एक्सपोर्ट में जाना है, मीडिया में जाना है और इसको आपने याद रखना है कि आपने इसको कभी भी हाई क्वालिटी पे रख के यहाँ से ऐसे एक्सपोर्ट नहीं करना, वरना ये लैंडस्केप में एक्सपोर्ट होगी और आपकी वीडियो है जो वो जो छोटी सी इस तरह से वर्टिकल में आ जाएगी। आपने क्या करना है, मैच सोर्स करके हाई बिट रेट पे जाना है। यहाँ पे ये सेक्शन क्लिक करना है और एक्सपोर्ट नेम है जो यहाँ पे आपने एक्सपोर्ट नेम दे देना है और यहाँ से आपने एक्सपोर्ट कर देना है। एक्सपोर्ट करने के बाद ये आपकी वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगी, जहाँ मर्जी इसको एक्सपोर्ट करें। और मैं अब आपको यहाँ पे एक और चीज़ छोटी सी बताता हूँ जो आपके काम की है लेकिन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो अब इसको बंद करते हैं, इस प्रोजेक्ट को क्लोज प्रोजेक्ट करते हैं, सेव कर लेते हैं और अगला प्रोजेक्ट आपको दिखाता हूँ, उसमें हम मज़ीद क्या करने वाले हैं, वो भी बहुत ज़रूरी चीज़ है, तो आपने लिहाजा ध्यान से वो चीज़ देखनी है। ये मेरा दूसरा प्रोजेक्ट है, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे जनाब हम देखते हैं कि यहाँ पे हमने क्या करना है। ये लोगो है सिंपल सा, ये देखें ये इस तरह से लोगो आया और यहाँ पे आपका नाम रिवील होगा, ठीक है। तो ये बेशुमार से वन टू थ्री आपने जाके अपनी मर्जी से कोई भी एक सिलेक्ट कर लेना। लेकिन यहाँ पे भी अगर आप देखें, गौर करें कि नेस्टेड टाइटल, ठीक है, ये जो है टाइटल, ठीक है, इसका नाम है ये नेस्टेड टाइटल, मतलब अगर आप इसको क्लिक करेंगे तो ये टाइटल है, ठीक है। और अगर ये नेस्टेड टेक्स्ट है जो, वो ये है आपका योर टेक्स्ट। तो टेक्स्ट और टाइटल पे आपको पता होना चाहिए कि आपकी कौन कौन सी फाइल है। अगर आपको फिर भी नहीं समझ आती तो आप ये देखिए इसकी आंखें बंद कर दें, यहाँ से आई इसकी क्लोज करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये टेक्स्ट वाली फाइल थी, ठीक है। और अगर आप इसकी टाइटल वाली आई क्लोज करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये टाइटल वाली फाइल थी। खैर आपने क्या करना है, यहाँ से जल्दी से जाना है नेस्टेड टाइटल में और यहाँ पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपको एक और नेस्टेड सीक्वेंस आ गया, ठीक है, इस पर भी क्लिक करना है और अब आपको यहाँ से अपना नाम लिख लेना है, ठीक है। मैं अपना नाम लिख लेता हूँ और फिर हमने क्या करना है, आगे जाना है वापस टाइटल पे। टाइटल पे भी हमने इसको रीनेम कर लेना है। डबल क्लिक करेंगे या फिर यहाँ पे एक क्लिक करके कंट्रोल ए प्रेस करेंगे अपने कीबोर्ड पे तो सारा टेक्स्ट हमारा सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे मैं लिखूंगा सब्सक्राइब और ये रही हमारे पास टेम्पलेट हमारी khizzar films वाली, ठीक है।
यहाँ पे आप अपनी मर्जी से कुछ भी लिख सकते हैं। अब बारी आती है इसको एक्सपोर्ट करने की। एक्सपोर्ट मतलब अगर आप सिंपल तरीके से इसको एक्सपोर्ट करेंगे तो ये ब्लैक बैकग्राउंड के साथ ही एक्सपोर्ट होगी। मैं क्या चाहता हूँ, जिस तरह से एक पीएनजी एक्सपोर्ट होती है, आपको उस तरह से एक वीडियो का भी एक्सपोर्ट करने का तरीका पता चले, मतलब ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड के साथ आपकी, आपको वीडियो भी एक्सपोर्ट करना आए, जिसको आप बार बार ग्रीन स्क्रीन से रिमूव ना करें या आप कहीं भी जाके आप इसको रख सकते हैं। लेकिन अगर मैंने आपको वो यहाँ पे बताया तो इस क्लास में आपके लिए ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। मैं क्या करता हूँ, आपको अगली वीडियो में इसको मजीद डिटेल से समझा दूंगा। तब तक आप क्या करो, अभी तक मैंने जो कुछ भी बताया इस पर जाओ, प्रैक्टिस करो, ये वाली चीज़ें समझो कि आप लोग क्या कर रहे हो, कैसे कर रहे हो और क्यों और कहाँ पे आप लोगों ने किस किस जगह पे ये चीज़ें इस्तेमाल करनी है। तो जल्दी से जाओ, अभी जो कुछ बताया इस पर प्रैक्टिस करो, उसके बाद अगली वीडियो पे आओ तो मैं आपको बताऊंगा कि आपको ट्रांसपेरेंट वीडियो किस तरह से एक्सपोर्ट करना आना चाहिए, ठीक है।